सुन्दर्वन जंखल में टुंटुनी नाम की चुडिया रहा करती थी. आज टुंटुनी की शादी है. बरात जब चुडिया वालों के दरवाजे पर पहुंची तो घर में कोहराम मचा था. किसी ने कहा कि टुंटुनी भाग गई है. काफी समय के बाद बाराद वापिस चली गई तुन्टुनी तुने ये क्या किया तुन्टुनी तो पार्लर से ही अपने दोस्त कालू के घर चली गई थी माबाप की एक लौती बेटी थी उनकी इज़त मिट्टी में मिल गई थी टुन्टुनी जब कालू के घर पहुँची तो कालू को किसी और चुडिया के साथ देख कर उसकी पहरो तले जमीन के सग गई थी मैं तो कहीं की नहीं रही अब कौन सा मू लेकर मैं घर जाओ मुझसे शादी का वादा किया और यहां दूसरी चुडिया के साथ रंग रल्या मना रही हो मैं सारे गहने जेवर लेकर इसके साथ शादी का खुआप देख रही थी टुन्टुनी निराज शो कर घर की तरफ लोटाई पूरे घोसले में मातम पसरा हुआ था घर के भीतर से रोने के आवाजे सुनाई पड़ी तबी मा की चीख सुन कर वो सहम गई मैं बहुत आप भागी हूँ लगता है सदमे ने पापा की जान ले ली मुझे यहां से तुरंट निकल जाना चाहिए वो तुरंट सुन्दरवन जंगल को छोड़ कर दूसरे जंगल की तरफ उड़ गई उसे खुद नहीं पता था कि शादी के मंदप से भाग कर वो कहां जाएगी अपने दुरभाग्ये पर उसकी आँके बरस पड़ी अचानक उसके कानों में एक जानी पहचानी से अवाज टकराई Excuse me, क्या मैं यहां बैट सकती हूँ आरे भूरी तुम तुन्टुनी तुम कहां जा रही हो और इतनी सजी, सबरी और बाकी घरवाले कहां है बस बस भूरी, इतने सवालों को जवाब एक साथ कैसी दूँ, अब पहले बैठ जाओ, ये बच्ची तुम्हारी है, बहुत प्यारी है, पर इतनी कमजोर की हुए हाँ, मेरी ही बच्ची है गुडिया, इसी के इलाज के लिए दूसरे जंगल जा रही हूँ, इसके दिल में छेद है, इसको ऑपरेशन करवाना है ओ, I'm sorry, पर तेरे पती देव कहा है, दिखाई नहीं दे रही तुन्टुनी, मेरे पती तुन्णू इस दुनिया में नहीं है, हमने उनके माता-पिता की इच्छा की वुरुद्ध कोट मेरिज की थी, वो लोग ना हमें आशरवात देने आये, और ना ही हम कभी उनके पास गए ओहो, ये तु बहुत दुख्की बात है, वैसे तुम बताओ कहां जा रही हो तुन्टुनी ने पूरी को सब कुछ बता दिया अच्छा तुम रो मत, मेरे साथ ही चलो, मेरे ससुर जी बहुत रहीस कववा है, उनके कई कार खाने है, कहीं न कहीं तुम्हें काम मिल ही जाएगा ओ थाइंस पूरी, मैंने M.B.E. किया है, इसी साल मैं अपनी मर्जी से शादी करना चाहती थी, पर मम्मी पापा ने अपने आगी मेरी एक भी न सुनी, मजबूर होकर मुझे घर से भागना पड़ा, पर शायद मम्मी पापा सही थे तुन्टुनी की आँखों से आँसु गिनने लगे थे, तुन्टुनी रोना बंद करो, मैं भी पहली बार ही ससुराल जा रही हूँ, जब मेरे ससुर जी ने तुन्नू के मरने की खबर सुनी, तो उनका सारा घुस्सा पानी हो गया, उन सभी ने तो मुझे और मेरी बच्च तुन्टुनी की उपर आकर गिरी, उसकी माथे से खून की धाराएं बह रही थी, तुन्टुनी मेरी एक मदद कर दो, मैं शायद जिंदरी और मौस से जूज रही हूँ, मेरे पास समय नहीं है, प्लीज मेरी बच्ची को उसके दारा दादी के पास पमचा देना, और तुम उसकी मा बन कर ही जाना, वो मुझे नहीं पहचानते, ये कहते कहते, भूरी की आँखे बंद हो गई थी, तुन्टुनी की रोते रोते हिचकियां बन गई थी, अब मैं क्या करूँ, भूरी को छोड़ कर कैसे जाओ, उसने गुडिया को सीने में जोर से बीच लिया, और पते पर पहुँच गई, घर क्या, वो तो पूरी हवेली थी, तुन्टु की पिता कड़कना सेट ने उसे देखते ही कहा, आओ बीटी भूरी, हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, जो हमने इतने दिनों तक अपने बच्चों से दूरी बना कर रखी, उपर वाले ने हमें उसकी सजा दे दी है, तुन्टु की मा संदरी देवी ने उसे गले लगा लिया और कहा, लाओ बच्ची को मुझे दे दो, आरे कलावती, भूरी भावी का सामान तुन्टु की कमरे में रख दो, भावी को उनका कमरा दिखा दो, तुन्टुन इस नए घर में बहुत या सहज महसूस कर रही थी, पर कट पुतली की तरहां सब की हां में हां मिलाती रही, कमरे में जाकर वो तुन्टु की तस्वीर के सामने, खड़ी होकर फूट फूट कर रो पड़ी, आप मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपको नहीं जानती, पर आपकी बच्ची के लिए और अपने ठिकाने के लिए, मुझे आपकी विद्वा का रूप धारन करना पड़ रहा है, भूरी की भी यही इच्छा थी, मैं विद्वा बनकर इस घर में कब तक रह पाऊंगी, जब इस जूट का परदा फाश होगा तो क्या मुझे दिखाऊंगी, ये सोचते ही उसका कलेजा मुझे को आ गया, तब ही दर्वाजे पर सुंदरी देवी को देखकर उसने उन्हें कमरे में आने के लिए कहा, हमने जब टीवी में समाचार सुना की, जंगल में तेज तूफ़ा और बारिश ने कहर बरसाया है, तो सारी उमीदे खतम हो गई थी, पर तुम्हें देखकर नया जीवन मिल गया, चल खाना खाकर अराम कर लो, सुबह डॉक्टर के यहां भी जाना है, गुडिया को दिखाने, जी माजी, उसको वहां रहते हुए एक साल होने को आया, अब समय आ गया है, मैं इन लोगों को सच्चाई बता दू, किसी इंसान को कब तक धोके में रख सकती हूँ मैं, यही सोच कर, वो सास की कमरे की तरफ बढ़ गई, तब ही सास की आवाद उसके कानों में पड़ी, मैं इतने बड़ी बात कैसे कह सकती हूँ, अगर वो नहीं मानी तो, एक बार कहकर तो देखो, उसकी मर्जी के मिना हम कुछ नहीं कर सकती, देव कबुतर ने खुद ही मुझसे उसके साथ शादी के लिए प्रस्ताव रखा है, वो तुन्नू का दोस्त है, तुन्टुनी ने सुना तो, उसकी आँखों से आंसू आ गई, वो तुरन तंदर चली बापु जी, मा जी, मुझे आप दोनों से कुछ कहना है, बोलो बेटी, गुडिया भी पूरी तरह से सुस्थ हो गई है, अब आप लोगों को में धोका नहीं देना चाहती, पर, पर क्या बोलो, तुन्टुनी ने शुरू से लेकर अंग तक सारी बात बता दी, सब कुछ बीटी, ये तुमारा बहुत बड़ा बलिदान है, तुमने हम लोगों को ऐसे समय में सहारा दिया, जब हम बिलकुल बे सहारा हो चुके थे, एक तरफ टुन्टु की मौद और दूसरी तरफ भूरी की मौद का समाचार सुनकर, शायद हम दोनों तूठी जाते, पर तुमार उस जूट ने हमें जीवन दान दिया है, ये सच है, इतने दिनों तक तुम हमारे घर में कोवारी विद्वा बहु बन कर रही, अब हम तुमारी शादी करके अपने हाथों से विदा करेंगे। अरे टिंकु भाई, यहां देखो, यहां इस तरह, अरे भाई हरी कैसे हो, कहां हो बहुत दिन बाद मिले, बेटी की शादी के लिए रिष्टा पक्का करने गया था, बहुत अच्छा रिष्टा मिला है, अच्छा, रीना तोती इतनी बड़ी हो गई, शादी लाइक हो गई हां अब तो रीना सोला की हो गई है, शादी का समया ही गया है, इतना अच्छा रिष्टा मिला था, तो शहर जाकर बात पक्की करके आया हूँ भाई हादी क्या बात कर रहे हो, रीना तो अभी ना बालिग है, तो मुसके शादी इतनी जल्दी क्यों करवा रहे हो कोई बात नहीं, दो साल में बालिग हो जाएगी, अरे रिष्टा पक्का कर गया आया हूँ और दो साल बाद रीना को उनके घर बेज़ दूगा, इतना अच्छा मौका कोई नहीं छोड़ता, अरे भला तू बता, तेरी बेटी टुंटुनी चडिया कैसी है, वो भी तो दॉक्टरी की पढ़ाई करे, इसलिए मैं उसकी शादी अभी नहीं कर रहा, मेरी माने तो तुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, तो सर से लेकर पैर तक करदे में डूबा है, दॉक्टर की पढ़ाई का कैसे उठाएगा, अरे टुंटुनी को इतना पढ़ाने लिखाने का कोई अगर कुछ बन भी गई, तो तुझे क्या मिलेगा, ठैंका? टिंकु को हरी की बात का बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो उससे कुछ नहीं बोलता, दौनों दोस्त एक दूसरे का हालचाल पूछ कर अपनी अपने घर निकल जाते हैं, वहीं शाम को टुंटुनी दुकान जाने के लिए निकलती है, तो रास्ते में उसको उसकी सहीली पिंकी दिखती है, अरे पिंकी कैसी हो, बिल्कुल ठीक हूँ, तुम बताओ कैसी हो, मैं भी बहुत अच्छी हूँ, क्या बात है आजकल सिलाई कडाई छोड़ दी, बबली आंटी पूछ रही थी, दरहसल मैं म कडाई कर रही हूँ, एक महीने बाद मेरा एकसाम है, तो उसके तैयारी में लगी हूँ, इसलिए अभी सिलाईों कडाई नहीं कर पाऊंगी, चलो में चलती हूँ, फिर टाइम हो रहा है, टुन्टुनी दिन रात मन लगा कर पढ़ती है, और एकसाम की तैयारी करती है, कु बहार आता है, और बोलता है, शान्त हो जाओ भई, शान्त हो जाओ, मेरी बेटी को मैं पढ़ाऊं या शादी करवाऊं, तुम सबको क्या आफत आन पढ़ी, मेरा बेटा दसवी पास है, और अगले साल बीस का हो जाएगा, तु कहे, तो टुम्टुनी की शादी उससे करव और इतना बड़ा मैडिकल का खर्चा, तेरे को पता भी है, तु क्या सपने देख रहा है, परिंदे को उतने ही पैर पहलाने चाहिए, जितनी उसकी चादर हो, देखो भाईयो, मुझे सब चीजों का पता है, मैंने बैंक से लोन ले रहा है, मेरी बेटी जब डॉक्टर बन और अगर वो पास नहीं हुई, तो तेरी शगल देखने लायक होगी, तब तक तो मेरा बेटा भी नहीं बचेगा चादी के लिए, इतना बोल कर, सभी वहां से चले जाते हैं, घर के अंदर से टुन्टुनी सबकी बाते सुन रही होती है, टुन्टुनी को बहुत दुख हो चिलाता है, टुन्टुनी, अरे टुन्टुनी, अरे बेटी टुन्टुनी किदर हो, क्या हुआ पिता जी, तेरा नाम आ गया बेटी, देख लिस्ट में तेरा नाम आ गया, यही नहीं तुझे 25 लाग की स्कॉलर्शिप मिली है, पूरे 25 लाग की, अरे अरे मैं तो फूला नहीं समा रहा, इस पूरे जंगल में इतने पैसे कभी किसी ने देखे नहीं होंगे, जितने की तुझे स्कॉलर्शिप मिली है, टुंटुनी बहुत खुश होती है, और टिंकु भी टुंटुनी की काम्याबी देख कर बहुत खुश होता है, टुंटुनी पढ़ाई करने के लिए शेहर चली जाती है, जंगल की पक्षी तब भी टुंटुनी की बारे में बाते बनाते हैं, और टिंकु को कोस्ते रहते हैं, क्यों टुंकु तुने तो उपनी लड़की बेच दी, शरम नहीं आती, लड़की है उपर से घर में नहीं रहती, पता नहीं शेहर में क्या कर रही होगी। से उचा हो जाता है, टुंटुनी साबित कर देती है, अगर मन लगा कर कुछ ठान लिया जाए, तो सब कुछ हासिल हो सकता है। पर मिलती है कि बंटी की एक दुरघटना में मौत हो चुकी है। बहू किसका फॉन है? अरे कुछ तो बोल बहू। माजी सब खतम हो गया, सब बरबाद हो गया माजी। बहू तुझे गलत जानकारी मिली है, कोई तुस्से मजा कर रहा होगा, लादे फॉन में बात करती हूँ। बबली अपनी बहू टुन्टुनी के हाथ से फोन ले लेती है। क्या बात है कालू, तुने बहू से क्या बोला है। अंटी जी, ये बात सच है, बंटी की मौत हो चुकी है। ये सुनकर बबली रोने लगती है। इसी तरह समय गुजरने लगता है, एक दिन बबली से मिलने, उसकी बहन बेबो आती है। चाती तो मैं भी यही हूँ बेबो, लेकिन मैं भी क्या करूँ, बहू तो तयार ही नहीं हो रही है। जब जब मैं उससे दूसरी शादी की बात करती हूँ, रोने लगती है, मैं क्या करूँ, मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है। तू ही बहू को समझा। बेबो टुन्टुनी की कमरे में जाती है। टुन्टुनी कैसी है बेटा? अरे मौसी जी, आप कब आई हूँ? मैं अभी अभी आई हूँ बेटा। मैं अभी आपके लिए फ्रूट काट कर ला रही हूँ मौसी जी। बेटा, तू मेरे पास बैट, मुझे तुससे कुछ बाते करनी है। क्या बात है मौसी जी? देख टुन्टुनी, तेरी अभी बहुत लंबी जिन्दगी है, तू मेरी बात मान दूसरी शादी कर ले। अब बंटी तो वापिस आ नहीं सकता। मौसी जी, आप ऐसी बाते मत कहिए, मैं बंटी को कभी बुला नहीं सकती, मैं दूसरी शादी अब नहीं करूंगी। देख टुन्टुनी, मैं तेरे भले के लिए कह रही हूँ, तू तो जानती है ये दुनिया कैसी है। मौसी जी, मैं दुनिया के बारे में नहीं जानती, अब मैं मा जी की साथ थी, अपनी जीवन को बिताना चाहती हूँ, बंटी ही उनका एक मातर सहारा था, वो तो चला गया, अब मैं मा जी का सहारा बनूगी। अगर आप लोग चाहती है कि मैं खुश रहूँ, तो आप लोग मेरा एड्मीशन किसी कॉलेज में करा दीजिए, मैं आगी पढ़ना चाहती हूँ। ठीक है बहू, तू जैसा ठीक समझे, मैं तो तेरे भले की नहीं कह रही थी, मैं अभी बबली से कह देती हूँ, वो तेरे एड्मीशन कल ही किसी कॉलेज में करा देगी। अब टूंटूनी कॉलेज जाने लगती है, एक दिन वो नोट्स लेने के लिए अपनी सहेली के घर जाती है, वहाँ उसकी मुलाकत उसकी सहेली के भाय से होती है आप कौन है, आपको किसे काम है मैं बुलबुल की सहीली टुन्टुनी हूँ, मैं नोट्स लेने आई हूँ बबली तो भी घर पर नहीं है, मैं उसे बता दूँगा, वैसे आपका नाम क्या है? मेरा नाम टुन्टुनी है जब बुलबुल घर पर आती है, तब उसका भाई रौकि उससे कहता है बुलबुल, तुमारी सहीली टुन्टुनी तुमसे नोट्स लेने आई थी हाँ भाईया, मैंने ही उसे घर पर बुलाया था, ताकि तुम उसे देख लो और वो तुमें देख ले बिचारी विद्वा है, और मैं उसे अपनी भावी बनाना चाहती हूँ, कहो तुमारी क्या राय है ठीक है बुलबुल, मैं टुन्टुनी से शादी करने के लिए तैयार हूँ बुलबुल अपने भाई करिष्टा लेकर टुन्टुनी के घर जाती है आंटी जी, मैं टुन्टुनी को अपनी भावी बनाना चाहती हूँ, मेरे माबाब तो बच्पन में ही गुजर गए है, इसलिए मैं अपने भाई करिष्टा लेकर आई हूँ बेटा, मैं भी यही चाहती हूँ, लेकिन टुन्टुनी तो शादी के लिए तैयार ही नहीं है बस अंटी जी, आप हाँ कह दीजी, मैं टुन्टुनी को मना लूँगी बुलबल टुन्टुनी को शादी करने के लिए बहुत मनाती है, आखिरकार टुन्टुनी शादी करने के लिए मान जाती है और एक दिन धूमधाम से टुन्टुनी और रौकी की शादी हो जाती है, टुन्टुनी अपने ससुराल जाकर खुशी-खुशी रहने लगती है